हमारे चैनल पे अब हर रोज गीवे चल रहा है इस गीवे को पार्टिसिपेट करने के लिए बस आपको हमारी वीडियोस को यहाँ से लाइक करना है अपने कुछ फ्रेंड्स में वाचसर फेस्बूक पे सेयर कर देना है एकदम इमंदारी पुर्वक कंजूसी नहीं चलेगी और उसके बाद जो है कि आपको नीचे जाना है और धेर सारे लोग आप देख सकते हैं कि नीचे में कॉमेंट किये हुए है ऐसा ही आपको कॉमेंट करना है और अगर आप हमारे लखी विनर होईंगे तो हर रात को 10 बजे हम अपने टेलीगराम पे अपने विनर्स के नाम एलाउंस करेंगे और उन्हें से इन करेंगे हम अच्छा खासा पेटियम कैस आपने अगर अपना यूटूब चैनल खोला है और आपके पास में सब्सक्राइबस नहीं है तो यूटूब चैनल खोलना बेकार हो जाता है क्योंकि हम अपनी विडियो को किसके पास पहुँचाएंगे हमारे पास अगर सब्सक्राइबस ही नहीं होएंगे तो हमारी विडियो को देखेगा कौन कैसे हमारी विडियो रैंक करेगी तो मेरे प्यारे मित्रू ये जो विडियो है गर उन लोगों के लिए बनाई जा रही है जिनके पहले 1000 सब्सक्राइबस नहीं बढ़ रहा है इन फैक्ट उन लोगों को भी फाइदा होगा जिनके 1000 सब्सक्राइबस तो हो गए है लेकिन आगे subscribers गोलो नहीं कर रहे है तो आज हम इस वीडियो में आपको कुछ tips देने वाले हैं अगर इन tips को आप follow करते हो तो definitely आपके channel पे grow देखने को मिलेगा और आपका channel grow भी होगा subscribers भी बढ़ेंगे और आप YouTube पर एक अच्छे YouTuber भी बन पाएंगे आप सभी लोगों से एक छोटा सा अंगरोध है कि इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखेगा अन तक देखेगा ताकि आप हमारे बताएगए tips को ध्यान से सुन सके और उसे अपने channel पे implement कर सके तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं अपने पहले tips की कि कौन से ऐसा पहला tips है मेरा जिसको अगर हमने अपने YouTube channel पे implement किया तो हमारे सुरुवाती के 1000 subscribers जल्दी से आने लगेंगे या अगर और लेडी पहले से subscribers है तो subscribers बढ़ने जालो हो जाएंगे तो सबसे पहला चीज मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने YouTube channel खोल लिया है या खोलने जा रहे हो तो इतना ध्यान रखना कि आपको अपने interest की वीडियो उसमें डालनी है यानि कि आपको जिस topic में interest है जिस topic के बारे में आप अच्छे से जानते हो जिस topic के बारे में आप लोगों को अच्छे से समझा सकते हो उस topic के वीडियो आपको डालनी है ऐसा नहीं है कि अगर आपको खाना बनाने सिखाने में कोई interest नहीं है और आप उस पे चलेओगे वीडियो बनाने के लिए तो मुश्किल से कितनी वीडियो आप बना के दोगे और अगर दे भी दोगे तो आप अपना 100% उस वीडियो में नहीं दिखा पाओगे तो कि आपको उसमें interest ही नहीं है बहुत जारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी चीज में interest ही नहीं होते है और उसका channel खोल देते हैं और वो समझा नहीं पाते हैं अच्छी तरह से उस चीज का channel अगर हम बनाते हैं तभी जाके हमारे subscriber हमसे जुरेंगे तभी जाके हम अपने subscriber को अच्छे तरह से explain कर पाएंगे अच्छे तरह से समझा पाएंगे इसलिए कोसिस करें कि अगर आप channel नहीं बनाया हो बनाने जा रहे हो तो वैसा topic का channel बनाओ जिसमें आपको interest है जिस चीज के बारे में आप regular video डाल सकते है जिस चीज पे आप लोगों को regular अच्छी तरह से समझा सकते है और अगर आपने channel खोल लिया है तो आप इसमें सुधार कीजिए आप अपने channel पे वो videos डालनी चालो कीजिए जो videos में आपको interest है जिस video को आप बहुत अच्छी तरह से बना सकते हो जिस video को बनाने में आप enjoy कर सकते हो तो अपने channel पे उस तरह की videos डालिए यकिनन आपको मज़ा भी आएगा बनाने में और आपको समझाने में भी मज़ा आएगा आपके users भी बड़े मज़े से उस चीज को सुनेंगे और उनको समझ में भी आएगा क्योंकि आप उस चीज में interested हो और इंसान का अगर किसी चीज में interest होता है तो वो उस चीज को बहतर तरीके से explain कर पाता है अब चलिए बात करते हैं अपने दूसरे tips की कि हम कौन सा ऐसा दूसरा tips इस्तेमाल करें जिससे हमारा channel grow हो हमारे सुरुवाती के subscribers या subscribers है तो और जादा आ जाए बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि वो वही करना चालू कर देते हैं जो all lady पहले से बहुत सारे लोग कर रहे हैं अगर बहुत सारे लोग already mobile का review कर रहे हैं और आपसे बहुतर तरीके से review कर रहे हैं और आप आओगे mobile का review करने के लिए तो फिर वो आपकी video देखने नहीं आएंगे क्योंकि आपसे बहुतर विक्ती वहाँ पे मौजूद है mobile का review करने के लिए या बताने के लिए तो आपना कोसिस करो कि हम लोगों से कुछ अलग करे कुछ ऐसा करे जो लोग नहीं कर रहे हैं योटूब पे और अगर कोई लोग कर भी रहे हैं उस चीज को और हम भी उसी चीज को करना चारे हैं हमारा भी इंटरेस्ट उसी चीज में तो हम उसको एक अलग धंग से समझाएं जैसे कि आपने नाम सुना होगा टेकनिकल दोस्तिक चैनल है उन्होंने mobile का review या अलग अलग अब हम चलते हैं अपने तीसरे टिप्स की ओर बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जो भी मन में आता है वो बना देते है वीडियो और सोचते हैं कि वीडियो चल जाएगी सब्सक्राइबर्स आजाएंगे तो ऐसे करने से नहीं होगा आपको ट्रेंडिंग टॉपिक की तलास करनी होगा आपको यह देखना होगा कि अभी हमारे देश में या इस वर्ल में कौन सा टॉपिक अभी ट्रेंड कर रहा है किसी के साथ कुछ हो जाता है या कुछ ऐसा चीज हो जाता है हमारे देश में जो जादा से जादा लोग उसके बारे में जानना चाहा है तो उस टॉपिक पर आप वीडियो बनाईए तो आप यह चीज़ सर्च करो यूटूब पर या देखो कि देश में क्या चीज दायल हो जाएगी तो समझा कि लाखो सब्सक्राइबस लेकर आजाएगा अब हम बात करते हैं अपने अगले टिपस की ऊस टिपस में आप लोग बहुत ज्यादा इंट्रेस्टेड रहते हो आप लोग वही काम करते हो उसके लावा तो आप को दूसरा काम करते ही नहीं है आ आपके जो जाधा से जाधा घूजड़ा जाधा जो है कि वर्श तैंप सोशल मीडिया से आते हैं तो आपका चैनल मोनिटाइज नहीं होगा यह यूटूब बोलता है कि आपको कुछ organic traffic की जुरूत है यानि कि कुछ traffic जो है वो आपको YouTube से भी लाने पड़ेंगे ऐसा नहीं कि सारे traffic जो है आप social media से लाएंगे तो आप जो है कि monetize करवा पाएंगे अपने channel को मैं यह नहीं कहता कि कि आप अपने channel के वीडियो को WhatsApp पे फेस्बुक पे शेयर नहीं किजिए लेकिन अगर आप शेयर करते हो अपने Facebook पे या WhatsApp पे तो उन person को share करने की कुसिस किजी कि जो आपकी वीडियो को 50% से ज्यादा का watch time देता है यानि कि आपकी जो वीडियोस आप किसी को share करते है तो आपकी वीडियोस को देखता है ऐसा नहीं कि वो गया आप click करके छोड़ दिया तो इससे क्या होगी कि आपकी वीडियो की ranking खराब होग कि भया आपको हमारी वीडियो ना आदी से जादा देखनी है तब ही जाके आप हमारी वीडियोस को देखें नहीं तो नहीं देखें तो ये काम आप करवाए वार्ट सब फेस्बुक पे share कीजिए मैं मना नहीं करता हूँ लेकिन वहां से आप जो है कि views भी कहिए उनको देन जाना की और ये सारे काम करते रहीं करें से भी आता रहेगा यहां से यहां से प्रॉगलमस नहीं होगी जब आपका सोल मीडिया सब्सक्रaming आएगा अक दोनों जगह से लाटे रहेंके कोई दिक्कत नहीं होगे अब हम बात करते हैं अगले टिप्स की जो बहुत सारे लोग करते भी है और बहुत सारे लोग नहीं भी करते हैं वो है लगातार वीडियो को डालना बहुत सारे ऐसे लोग है जो वीडियो को डाल देते हैं एक दो डालते हैं फिर कभी-कभी तो एक ही साथ दो डाल देते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि वो वीडियो डालते ही नहीं है, तो मैं आपको बताता हूँ कि एक अच्छी आदत डाल लेजे, रोज दिन वीडियो डालने की, रोज दिन आप यहाँ पर वीडियो पब्लिस करेंगे वीडियो, तो आपके फ्रेंड को या आपके सब्सक्राइबर्स को आपकी आदत लगेगी, उनको लगेगा कि हाँ ये बंदा रोज दिन आता है, चलो आज उन्होंने क्या नया लाया है, चलिए देखते हैं, अगर आप रोज दिन नहीं लापाओ, तो मैं यही आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप दो दीन या तीन दीन के अंतराल में उस वीडियो को पब्लिस करो, तो आपको ये चीज ध्यान रखना है कि आपको अपनी वीडियो को continue डालते रहना है, ऐसा नहीं कि आपने वीडियो डाल दिया, फिर आपने दस दिन का गैप ले लिया, बिस दिन का गैप ले लिया, नहीं, आपको लगातार वीडियो डालने हैं, लगातार वीडियो डालेंगे तो आपका चैनल एक टी भी रहेगा, आपके subscribers भी समझेगे कि हाँ ये बंदा जो है कि काफी जादा इसमें interested है ये बंदा serious से इस चीज को लेकर और वो तब ही जाके आपको support करेंगे अब हम बात करते हैं अपने next tips की जिसको भी आपको इस्तिमाल करना है आप जो बड़े-बड़े YouTubers होते हैं उनके चैनल को पहले subscribe करके रखिए notification bell भी आप दबा के रखिए जब भी वो वीडियोस डालते हैं तो सबसे पहले जाके उनकी वीडियोस को देखिए और जाके वहाँ पर comment कीजिए comment में कुछ अच्छी बाते लिखे और अपने चैनल के बारे में बताएए ताकि वहाँ पर जो यूजस आते हैं उनकी वीडियोस को देखने के लिए वो जाके आपकी वीडियोस को भी वहाँ से देख पाएंगे easily उनसे जुड़ी होई कोई चीजी होगी तो वह आपके चैनल पर वहाँ से क्लिक करके आएंगे और आपकी वीडियोस को देखेंगे और हो सकता है कि आपकी वीडियोस की quality और सब चीज अच्छी होगी तो वह आपको subscribe भी कर सकते है और ज्यादा तर कोशिस कीजिएगा कि किसी YouTuber को आप comment करते हो तो उनको pin करने के लिए बोलिए अगर वो pin कर देता है तो आपका जो comment है वो सबसे top पे आ जाएगा हर किसी को comment दिखाई देगा और जल्दी से जल्दी आपके subscribers आने के chances ज्यादा स्यादा traffic आपके चैनल पर आएगा और ज्यादा स्यादा subscribers आने के chances आ और उस videos पे किसी को problem हुई या उसके बारे में अगर कोई की जानकारी निकालना चाहता है या उस YouTuber से कुछ पूछ रहा है और YouTubers को उस चीज का जवाब देने में लेट लग रहा है या वो अभी तक जवाब नहीं दिया हुआ है तो आप जाके उसको जाके जवाब दीजिए इसे क्या होगा कि दूसरा जो person होगा वो कहेगा कि भीया इसको भी लगता है इस चीज में knowledge है तो चलो इसके चैनल पर जाके देखते हैं कि यह चैनल पर कैसा content डालता है और उसके बाद जो है आपके चैनल पर आ गया अगर उसको लग गया कि आपका content अच्छा है तो आपक अगर थामनेल अट्रैक्टिव नहीं होगा तो कोई भी person आके आपके वीडियो को देखना पसंद नहीं करेगा कहते हैं कि एक कहावत है कि जो दिखता है वहीं बिखता है तो आपको अपने आपको थोड़ा सा दिखाना है मैं यह नहीं कहता कि आप बड़ी बड़ी लंबी लंबी चीजों वहाँ पर डाल दो अगर ऐसा करोगे तो क्लिक बेट होगा इससे क्या होगा कि यूजर सापके वीडियो को देखने तो जाएंगे लेकिन वह थोड़ा सा देखके वापस आजाएंगे इससे आपकी वीडियो की रैंकिंग घट जाएगी और आपकी वीडिय में बताई है अगर वीडियो में हमने कुछ आश्यार्य चकित करने वाली बाते बताई है तो वह भी आप जरूर लिखिए लेकिन कोसिस कीजिएगा कि ज्यादा थमनेल जो है वह जूटा ना हो सच्चा हो और मैंने आपको वीडियो में बताया कि आप अब जब तक अपने स सब्सक्राइबस को और यह जो टिप्स हमने आपको बताया है इसको अगर आप फोलो करेंगे तो हंडिट परसिंट आपके चैनल पर सुरुवादी के एक हजार सब्सक्राइबस भी आ जाएंगे और अगर आपके चैनल पर ओलेडी आ चुके है तो और भी ज्यादा सब्सक् हैं अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई प्रॉब्लम है यूटूब पे और उसका आप सोलूसन ढूंड रहे हों आपको कहीं नहीं मिल रहा है तो उसके लिए भी आप कॉमेंट कर सकते हैं हम उसके लिए हो सकता है एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे बस आज के लिए इतना